नमस्ते दोस्तों, जिस तरह से आज के टाइम में हमारे देश के हर एक सिस्टम में एक ग्लिच देखने को मिलता है, उसी तरह से हमारे देश की मीडिया और कुछ लोग देशभक्ति का और Boycott China का नारा तभी लगाते हैं जब कभी भी हमारे देश के बहादुर जवान शहीद हो जाते हैं हमारी सुरक्षा करते हुए बॉर्डर्स पर। और नारा लगाने वाले लोगों की अवेयरनेस उन्हीं की तरह नेक्स्ट लेवल होती है। जब कभी भी Boycott China का ट्रेंड जोर शोर से चल रहा होता है तभी आपको ऐसे हजारों वीडियोस मिल जाएंगे जो कि वायरल होते हैं different different social media platforms पर। यहां पर लोग अपनी प्रतिक्रियाएं दिखाते हैं, कोई तो टीवी फेंक रहा होता है, कोई चाइनीज प्रोडक्ट्स के टॉयज को तोड़ रहा होता है, तो कोई उनके डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स में आग लगा रहा होता है। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि इनमें से कुछ प्रोडक्ट्स तो इंडियन मैन्युफैक्चर्ड कंपनीज के ही होते हैं। तो ये है हमारे देश के लोगों का अवेयरनेस लेवल।
हम लोग चाइना का विरोध कर रहे हैं। चाइना में जो घटना हुआ लद्दाख में, उसका विरोध में हम लोग ये रैली निकले हैं। और चाइना का जो प्रधानमंत्री है किंग जोन, उसका हम पुतला हम लोग पुतला जला।
क्या बोला?
प्रधानमंत्री है किंग जोन।
लेकिन दोस्तों, इसमें इन लोगों की भी कोई गलती नहीं है, क्योंकि देश की मीडिया का एक काम होता है लोगों में अवेयरनेस फैलाना। लेकिन हमारे देश की गोदी मीडिया तो अक्सर हिंदू मुस्लिम मुद्दों में ही उलझ के रह जाती है और वॉयलेंस फैलाने का लोगों के बीच में ये लोग कोई मौका नहीं छोड़ते।
चुनावी हिंदू है ममता बनर्जी, मंदिर मंदिर ममता तो कभी दरगाह पर ममता। नंदीग्राम में होगा जय श्री राम।
लेकिन वहीं दूसरी तरफ यह भी देखा जाता है कि जब कभी भी कोई Chinese product e commerce platform पर लॉन्च किया जाता है तो मिनटों में आउट ऑफ स्टॉक चला जाता है। तो ये दो रियलिटी अक्सर हमें देखने को मिलती हैं लोगों की, ऑन कैमरा और ऑफ कैमरा। तो दोस्तों, इस वीडियो को बनाने के पीछे मेरा ये मकसद बिल्कुल नहीं है कि मैं गोदी मीडिया की एक्चुअल पिक्चर आप लोगों के सामने रखूं या देशभक्ति का नारा लगाने वाले लोगों की Ground Reality आपको बताऊं। आज के टाइम में जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो चाइना नेक्स्ट लेवल का गेम खेलने लग रहा है, जिसके बारे में आप लोग अनुमान भी नहीं लगा सकते। कुछ ऐसे पॉइंट्स जिनके ऊपर आप बिलीव करो या ना करो, लेकिन फ्यूचर में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली ये आपको इफेक्ट जरूर करेंगे। तो एक एक करके बात करते हैं उन सारे पॉइंट्स के ऊपर। सबसे बड़ा डेडली ट्रैप जिसे बोला जाता है Debt Trap, इसे मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूं। मूवीज में हम लोग अक्सर देखते थे कि पुराने जमाने में जमींदार जब किसी गरीब को लोन देता था तो उसके ऊपर एक हैवी इंटरेस्ट लगाता था और मोस्ट ऑफ the cases में वो गरीब जब उस इंटरेस्ट को वापस नहीं कर पाता था, उस पैसे को वापस नहीं कर पाता था, तो वो जमींदार उनकी जमीन पे और घर पे कब्जा कर लेता था। ये सिर्फ एक एग्जाम्पल था जो मैंने आप लोगों को समझाने के लिए यूज किया है।
बल्कि चाइना इससे भी ज्यादा डर्टी टेक्निक का यूज करता है। बस फर्क इतना है कि वो ये टेक्निक अपने देश के लोगों पर नहीं बल्कि उन गरीब कंट्रीज पे अप्लाई करता है जिसके बारे में वो ये जानता है कि वो उसका लोन रिटर्न नहीं कर पाएंगे। और उसके बाद शुरू होता है चाइना का असली खेल। तो चाइना हजारों करोड़ रुपए स्पेंड करता है इन कंट्रीज के इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, रोड्स के ऊपर, हाईवेज के ऊपर और डैम्स के ऊपर, क्योंकि उसे मालूम है कि ये कंट्रीज उसके लोन को रीपे नहीं कर पाएंगी। और उसके बाद चाइना खेलता है अपना असली ट्रम्प कार्ड, क्योंकि जब लोन वापस नहीं आता तो चाइना उनके स्ट्रेटेजिक पॉइंट्स को, स्ट्रेटेजिक लोकेशंस को अपने अंडर में ले लेता है और उनकी लैंड को फिजिकली ऑक्यूपाई कर लेता है, जिसे बोला जाता है Debt Trap. तो दोस्तों इस तरह की सिचुएशन को इमेजिन करके देखिए जो प्रैक्टिकली आज के टाइम में चाइना करने लग रहा है। और Debt Trap के आपको हजारों एग्जाम्पल्स इंटरनेट पे मिल जाएंगे और वो कंट्रीज आपको पता लग जाएंगी जो ऑलरेडी चाइना के Debt Trap का शिकार बन चुकी हैं। जैसे कि केनिया का एक सबसे बड़ा पोर्ट इसी रीजन की वजह से चाइना के पास चला गया था। ज़ैम्बिया की सबसे बड़ी पावर यूटिलिटी कंपनी इस रीजन की वजह से चाइना ने अपने अंडर में ले ली थी। और अब केवल चाइना अफ्रीकन कंट्रीज को ही नहीं, स्लोली स्लोली एशियन कंट्रीज को भी टारगेट करने लग रहा है, जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल रिसेंटली हम लोगों ने देखा था कि चाइना ने श्रीलंका का 15,000 एकड़ का पोर्ट 99 ईयर के लिए लीज पे ले लिया था श्रीलंका से। पहले श्रीलंका ने ये पोर्ट चाइना से बनवाया था और जब श्रीलंका इसकी पेमेंट नहीं कर पाया तो चाइना ने लीज पे ले लिया था इस पोर्ट को 99 ईयर्स के लिए। दोस्तों थोड़ा सोच के देखिए कि इस तरह की स्ट्रेटेजिक लोकेशन जो कि इंडिया के इतनी पास है, चाइना इसे अपने आर्मी बेस के लिए यूज कर सकता है, नेवल शिप्स के लिए यूज कर सकता है, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा कंसर्न का पॉइंट है अगर कल को कोई वॉर टाइप सिचुएशन बनती है तो। तो दोस्तों वहीं दूसरी तरफ एक आर्टिकल हमें यह बताता है कि जो अगली कंट्री है जो इस Debt Trap का शिकार होने जा रही है वो है नाइजीरिया। दोस्तों थोड़ा सोच के देखिए कि आज के टाइम में हम लोग केवल इंटरनल इश्यूज में ही उलझ के रह गए हैं, जिसका क्रेडिट जाता है हमारे देश की गोदी मीडिया को, जो कि केवल हिंदू मुस्लिम के मुद्दों में उलझ के रह गई है और इस तरह के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे, टॉपिक्स पे कोई बात नहीं करती है, जो कि असल कंसर्न का विषय है। दूसरा सबसे बड़ा जो कंसर्न का पॉइंट है वो है चाइना Dumping Strategy, जिसे अगर मैं सिंपल वर्ड्स में आपको बताऊं कि आप अपना प्रोडक्ट इतने कम प्राइस पे दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट कर दो कि उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं उस कंट्री के, वो आउट ऑफ मार्केट चले जाएं या फील्ड को ही छोड़ के चले जाएं। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि जैसे ही कोई भी चाइनीज प्रोडक्ट लॉन्च होता है ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे, जैसे कि मोबाइल फोन, तो वो मिनटों में ही आउट ऑफ स्टॉक चला जाता है। यानी कि आपको एक तरह से उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में एक मोनोपोली मिल गई, और जब आपको मोनोपोली मिल गई तो आप उस कंट्री की उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री को अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं, मैनिपुलेट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या इसका रीजन हम लोग हैं जो कि इतना ज्यादा पसंद करते हैं चाइनीज प्रोडक्ट को, क्योंकि इतने कम प्राइस पे हम लोगों को इतने सारे फीचर्स मिल जाते हैं। तो दोस्तों यकीन मानिए इसमें हम लोग सेकेंडरी रोल प्ले कर रहे हैं। प्राइमरी बात यह है कि ये चाइनीज कंपनीज इतने कम प्राइस पे प्रोडक्ट बना कैसे पाती हैं। तो इसका जो रीजन है और जो वजह है वो ये है कि चाइनीज गवर्नमेंट इन कंपनीज को बहुत ज्यादा सपोर्ट करती है कि आप दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट करो अपने सामान को, अपने प्रोडक्ट को डंप करो, हम लोग आपको एक्सपोर्ट सब्सिडीज देंगे। यानी कि आप दूसरी कंट्री में अपने प्रोडक्ट को डंप करो, हम लोग आपको पैसे देंगे। और इस तरह की प्रॉब्लम आज के टाइम में केवल इंडिया ही फेस नहीं कर रहा है, बल्कि पूरी वर्ल्ड की डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज फेस करने लग रही हैं, जिनके आर्टिकल्स मैंने आप लोगों के सामने स्क्रीन पे शेयर कर दिए हैं। अगर आप डिटेल में पढ़ना चाहते हैं कि क्या-क्या प्रॉब्लम फेस की थी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में, तो उन सब के लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आज हमें सोचने की जरूरत है कि इस तरह की डंपिंग को रोका कैसे जाए। तो कुछ कंट्रीज ने इसका बहुत अच्छा सॉल्यूशन निकाला है कि उन लोगों ने हैवी इंपोर्ट ड्यूटीज लगा दी हैं, ताकि ऐसा ना हो कि आने वाले टाइम में सारा का सारा जो वर्ल्ड है वो केवल इन चाइनीज प्रोडक्ट्स पे डिपेंडेंट होकर रह जाए। तो दोस्तों वीडियो खत्म करने से पहले एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों को कहना चाहता हूं कि देशभक्ति के नारे लगाने से, Boycott China बोलने से, टीवी तोड़ने से या चाइनीज प्रोडक्ट जलाने से, जिसमें कि काफी सारे प्रोडक्ट तो इंडियन मैन्युफैक्चर्ड कंपनीज के ही होते हैं, कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि चाइना यहां पर प्लानिंग के साथ आगे बढ़ रहा है। और आज के टाइम में ये केवल इंडिया के लिए नहीं बल्कि बाकी कंट्रीज के लिए भी एक बहुत बड़ा कंसर्न का पॉइंट बना हुआ है। तो हम लोगों को उसी के अकॉर्डिंगली प्लान करना पड़ेगा और एक्ट करना पड़ेगा। कुछ सॉल्यूशंस तो मैं आपके सामने अपने अगले वीडियो में शेयर करूंगा जो कि इस स्ट्रेटजी को, चाइना की स्ट्रेटजी को डेफिनेटली इंपैक्ट करेंगे और हमारे भारतवर्ष को आगे बढ़ने में सपोर्ट करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, जब तक के लिए नमस्ते, जय।
अरे रुको रुको, आप लोग कहाँ जा रहे हो? सब्सक्राइब तो करो।